अभीरा अर्मान को लेकर पहुची है हॉस्पिटल अर्मान अपने पापा यानि की माधव वोदार को इस हाल में देखकर काफी जादा घब्रा जाता है जी हाँ अखिर कैसे पता चला अभीरा को कि माधव हॉस्पिटल में है और जिसके बाद वो तुरंट अर्मान को लेकर वहाँ पहुचती है तो क्या अब संजे का सचा जाएगा सबके सामने माधव खोल देगा संजे की पोल और क्या हो पाएगी अर्मान और रूही के शादी क्या है पूरी खबर आईए बताएंगे आपको हमारे चैनल टीवी न्यूस पे लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सबस्क्राइब नहीं गया तो सबसे पहले सबस्क्राइब करने चे ये रिष्टा क्या कहलाता है कि आने वाले एपिसोड में आप देखने वाले हैं कि किस तरीके से अभीरा के हाथ में फ्राक्चर हो जाता है जी हाँ छोटी मुटी चोड लग जाती है जिसके लिए अर्मान उसे हॉस्पिटल लेकर जाता है और वहाँ कुछ न कुछ अभीरा को शक हो जाता है जिसके बाद दूसरे दिन अभीरा फिर से उसी हॉस्पिटल जाती है और फिर वहाँ उसे पता चलता है माधव के बारे में जिहां सबसे पहले तो अभीरा काफी ज़ादा शौक हो जाती है कि मादफ इस हालत में है और किसी भी घरवाले को इसके बारे में पता नहीं है जिसके बाद वो तुरंट अर्मान को फोन लगाती है अर्मान रूही के साथ होता है और वो अभीरा का नमबर देखती है जब रूही तो वो काफी जादा गुसे में आती है और वहां से उठके चली जाती है जिसके बाद अर्मान अभीरा का फॉन फॉन उठाता है और तुरंट वहाँ से भागते हुए हॉस्पिटल पहुचता है हॉस्पिटल में अर्मान और अभीरा जब मालव्भ को इस हालत में देखते हैं तो अर्मान काफी जादा घबरा जाता है जैसा कि आप सभी जानते हैं, अर्मान अपने फामिली को लेकर काफी जादा प्रोटेक्टिव है जिसके बाद अभीरा अर्मान को सिमालते हुए नजर आती है और अर्मान डॉक्टर से ये काफी बार पूछने की कोशिश करता है कि आप में से किसी ने भी घर वालों को कॉल क्यों नहीं किया जिसके बाद संजे की पोल खुल जाती है तो अब क्या होने वाला है दादी सा का रियाक्शन इन सभी बातों पे किस तरीके से अभीरा और अर्मान के शादी कर सचा आएगा सब के सामने इन सभी चीज़ों के लिए आप कितने ज्यादा एक्साइटेड हैं कॉमेंस में बताईए वीडियो पुसमताई तो वीडियो को लाइक कीज़े चानल पे नए है तो चानल को सब्सक्राइब पीज़ेए